नमस्कार दोस्तों, Pooja designs and Stiching में आपका स्वागत है। आज हम इस सूट की front neck design आपके साथ शेयर करने वाले हैं कुर्ते की। तो ये देखिए, कुर्ते में नीचे की साइड ये पट्टी थी तो उसी की मैं यहाँ सामने डिज़ाइन बनाने वाली हूँ और कुछ पोटली बटन भी हम यहाँ पर लगाने वाले हैं। ये देखिए, ये पट्टी है, ये देखिए इसको मैंने इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। मैं यहाँ एक पिन लगा लेती हूँ। सिर्फ पट्टी की मैंने यहाँ पर डिज़ाइन बनाई है। पोटली बटन, ये मैंने येलो कलर के पोटली बटन यहाँ पर यूज करूँगी मैं। ये देखिए, ऐसे ये पट्टी हमारी सेंटर में लगेगी। यहाँ पर मैं दस इंच तैयार रहेगी इसकी लंबाई। ये देखिए नेक है, तो राउंड नेक है, सिंपल नेक मैंने बनाया, तो मैं इसको पलट लेती हूँ एक बार, चारों तरफ छोटे छोटे कट लगा लेती हूँ। नेक काटना मैंने बताया नहीं क्योंकि नॉर्मल नेक है, जिस तरीके से राउंड नेक काटते हैं बस उसी तरीके से काट कर हमें यहाँ पर पेस्ट करना है। मैंने पेस्टिंग पेपर यहाँ लिया है, बुकरम आप ले सकते हैं, सूट में ज़्यादातर बुकरम लगती है। ये देखिए इस तरीके से हम इस नेक को थोड़ा थोड़ा सा फैब्रिक को फोल्ड करके और नेक को यहाँ पर रेडी कर लेंगे। ये देखिए, तो नेक हमारा यहाँ पर रेडी हो गया है और मैं इसको बिल्कुल बीच में से अच्छे से फोल्ड करते हुए नाखून से प्रेस करके और एक सेंटर लाइन हम यहाँ पर ड्रॉ कर लेंगे। ब्लाउज सूट वगैरह में किसी में भी हम नेक लगाते हैं तो सेंटर लाइन ज़रूर आप उसमें बना लें। अब ये देखिए मेरा फ्रंट पार्ट है ये कुर्ते का, और ये ऊपर जो साइड है ये सीधी साइड है, मतलब राइट साइड हमारी यहाँ ये है। तो ये देखिए मैं बिल्कुल इसको बीच में से अच्छे से बिल्कुल अच्छे से जमा के, मेरा कॉटन का फैब्रिक है तो यहाँ पर अच्छे से एक लाइन आ जाएगी। और इसी के ऊपर ये देखिए चौक से मैं लाइन ड्रॉ कर दूंगी और एक सेंटर में कट लगा देंगे हम। अब ये देखिए सबसे पहले मैं इस लाइन को और अच्छे से थोड़ा डार्क करके आपको अच्छे से दिख जाएगा। ये देखिए ये बिल्कुल सेंटर में लाइन है। अब हम नेक रख के देख लेते हैं, एक बार निशान लगा लेते हैं। तो ये हमारा नेक यहाँ तक रहेगा, ये देखिए। और नेक से ऊपर हमें थोड़ी पट्टी को रखना है और पट्टी का भी हमने सेंटर ले लिया है और जो निशान लगाया है उससे ऊपर हमने रखा है। मैंने यहाँ पर पिन लगा ली है थोड़ी सी इसको सेट करने के लिए। और ये देखिए अब यहाँ से किनारे पे हम सिलाई लगाते हुए पोटली बटन भी साथ साथ में हम यहाँ पर अटैच करेंगे।
एक एक इंच का गैप मैं यहाँ पर दूंगी। तो मैं एक बार ये देखिए इन स्टेप से नापते हुए एक एक इंच पर आप इस तरीके से निशान लगा लें, ताकि जो भी पोटली बटन लगे इक्वल डिस्टेंस पर लगे तो वो क्या है कि अच्छे लगते हैं। थोड़ा बहुत भी आगे पीछे हो जाता है तो थोड़ा भद्दा लगता है। तो इस तरीके से एक एक इंच पर हम यहाँ पर निशान लगा लेंगे। ये देखिए पोटली बटन को हल्का सा दबाते हुए पीछे की साइड धकेलते हुए इस तरीके से आप आराम से पोटली बटन यहाँ पर लगा सकते हैं। ये देखिए एक एक इंच की डिस्टेंस रखते हुए मैंने एक साइड में ये देखिए बटन हमने यहाँ पर लगा लिए हैं। अब ये नीचे की साइड है, इसको मैं फोल्ड कर दूंगी। देखिए इस तरीके से अंदर की साइड थोड़ा हाफ इंच फोल्ड करके अब एक पोटली बटन हम यहाँ पर कॉर्नर पर भी लगाएंगे। ये देखिए कॉर्नर से पॉइंट दो छोड़ते हुए बस हल्का सा ऊपर, ताकि जब किनारे कॉर्नर को हम घुमाएं तो वो कॉर्नर पर पोटली बटन हमारा ना आए। ये देखिए इस तरीके से सुई को फैब्रिक में ही रखते हुए इस तरीके से हम घुमा लेंगे। और यहाँ पर भी मैं पोटली बटन अटैच कर दूंगी। नीचे की साइड में मैं तीन पोटली बटन यहाँ पर अटैच कर रही हूँ। ये देखिए और दूसरी साइड भी हमने एक एक इंच की दूरी पर पोटली बटन अटैच कर लिए। इस तरीके से दोनों साइड हमारी पट्टी पर पोटली बटन अटैच हो चुके हैं। ये देखिए अब हम नेक को अटैच करेंगे। इसके ऊपर हल्के से प्रेस लगा के बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हमारी पट्टी बन जाएगी। जब सूट बन जाएगा तो इसके ऊपर प्रेस अच्छे से लगा देंगे तो ये क्या है कि बिल्कुल फिनिशिंग के साथ दिखेगी। ये देखिए कितने अच्छे से बिल्कुल इक्वल डिस्टेंस पे हमारे पोटली बटन लगे। अब ये देखिए बिल्कुल इसको सेंटर में इस तरीके से सेंटर बना लें और इसको सेंटर में हम अच्छे से सेट करते हुए चार पांच पिन लगा देंगे, या फिर आप पिन नहीं लगाना चाहें तो बीच में सेंटर में एक सिलाई लगा के और नेक को अटैच कर सकते हैं। तो मैं चारों तरफ इस तरीके से पिन यहाँ पर लगा दूंगी।
और अब हम पेस्टिंग की जो नेक है इसके सारे सारे पर सिलाई लगा लेंगे। इसके ऊपर हमें सिलाई नहीं लगानी है, बस बिल्कुल उसकी जड़ों में सिलाई लगानी है। बॉटम में बची हुई पट्टी का यूज करके हमने ये डिज़ाइन बनाई है। तो इस तरीके से जो फैब्रिक आते हैं पट्टी वाले, तो आप इस तरह की डिज़ाइन बना सकते हैं। और पोटली बटन की जगह आप लेस भी लगा सकते हैं यहाँ पर, जो भी मैचिंग की हो। अभी देखिए नेक को कट कर लेंगे, हल्का सा मार्जिन हमें यहाँ रखना है और इस पर छोटे छोटे कट हम लगा देंगे। इससे क्या है, बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हमारा नेक पलटा जाएगा, कहीं भी कोई झोल वगैरह नहीं आएगा। तो ये देखिए इसको पलटते हुए अंदर की साइड हम पट्टी पर एक सिलाई लगा लेते हैं पहले। चारों तरफ इसी तरीके से सिलाई लगा लेनी है। इस तरीके से दबाव वाली सिलाई से क्या है, हम पट्टी को जब अंदर की साइड पलटते हैं तो बिल्कुल फिनिशिंग के साथ पलटी जाती है। ये देखिए, और अब नेक को इस तरीके से पकड़ते हुए मैं इस पर कच्चा टाँका लगा लूँगी। किनारे वाली सिलाई भी मैं यहाँ पर लगाऊंगी। इस तरीके से कच्चा टाँका लगाने के बाद हम यहाँ पर तुरपाई कर लेंगे, इसलिए मैं एक बार चारों तरफ कच्चा टाँका यहाँ पर मैंने लगाया है। अब ये देखिए नेक भी हमारा यहाँ पर अच्छे से बन चुका है। इसी तरीके से हमें बैक साइड में भी नेक को बना लेना है। बैक साइड में मैं थ्री इंच का नेक बनाऊंगी और मैंने इस पट्टी का यूज करते हुए ये देखिए Sleeve में भी मैंने ये छोटी छोटी एक फुल जो चौड़ी पट्टी उसमें काट के और एक एक पट्टी लगा ली, क्योंकि चौड़ी पट्टी Sleeve पर अच्छी नहीं लगती। तो इस तरीके से Sleeve भी हमने यहाँ पर बना ली है। तो वीडियो मेरा कंप्लीट होता है। अच्छा लगे तो Like Share करें, चैनल को Subscribe करें। Thank you for watching.